गुड मॉर्णिग अव्यवन दिस इस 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 इसिता किस और मायम जी का जो कॉपी अम लोग अनलीसिस कर रहे थे उसमें भूस सारे कमेंड मैंने ऐसे देखा जिसमें यह लिखा था कि ऐसी हैंड राइटिंग पर हाउ सी गिट ओल इंड रांक वन तो लेट मी वेरी क्लियर फ हैंड राइटिंग से बहुत जादा फर्क नहीं पड़ता यह आपकी क्लास 10th and 12th के एक्जाम नहीं है सेकेंड चीज कंटेंट मैटर करता है अगर हैंड राइटिंग बहुत मैटर करता ना तो जो कैलिग्रफर्स हैं वो इसली यूपेस सी क्रैक करते और सारे के सारे अर्म राइटिंग कुछ भी है आपकी आप Average हो आपने आज तक अभी तक कोई Miracle नहीं किया है फिर विए इस एक्जाम के तयारी कर सकते हो इस एक्जाम के तैरी कोई भी कर सकते हैं शोक किसी का बैग्राउंड कुछ भी है अर्बन बैग्राउंड है रूडल बैग्राउंड है supporter यह काम फिर school homeschooling किये हैं या फिर स्कूल जाके पढ़े थेले के ठील से पढ़े हैं तो कोई भी भर कर सकता है और इसमें कोई भी सक्सट कर सकता यह नहीं है कोई कोई डेफरेंस नहीं हुए चलिए स्टार्ट करते है आज श encryption कि तो फोरॉम इस में टेस्ट दे थी ऑनलाइन समिट किया था हिस्ट्री जिस पेपर वन की हम लोग देखेंगा भी टेस्ट की एनलिस ठीक है तो यह माम ने फोरॉम इस में यह टेस्ट सेरीज लगाया था ठीक है नेम ऑफ धी कैंडिडेट इस्टा किशोर सिगाट अल इंड यह डिसकस करना है कि बहुत सारे जो आर्कियोलाजिकल एविडेंस थे ठीक है न वो बहुत ही ज्यादा एक चीज को रिफ्लेक्ट करते हैं कि सोशियल एकॉनमिक और रिलिजियस लाइफ जो था हर अरपन लोगों का वो काफी रिच था तो इसको बताने का जो बेस तरीका है उन्होंने कैसे स्टार्ट किया देखो इन्होंने इन्दस वैली सिविलाजिशन और धहरपन आर वन ऑफ दी ओल्डिस्ट अर्बन पीपल हुज रिच लिगेसी इस अंडर्स्टूड टूडे फ्रॉम आर्कियोलोजिकल इविडेंस मतलब उन्होंने इस पॉइंट से यह ब था वो अर्बन था ठीक है और उनकी जो रिच लेगेसी थी वो आज आर्कियोलोजिकल इविडेंस से मिलता है वो उनको पर चल गए अब देखिए रिच लेशी यहां से रिफ्लेक्ट हुआ हर अपन पीपल तो आपको पता यह इंदस वैली सिविलाजिशन यह तो यह तो कि कोश्चन जो पूछा उससे इन्होंने लिंक किया आपने फर्स्ट पैरा को इंट्रो को कर दिया लिंक इससे क्या हुआ जो इवैलिवेटर से उनको यह पता देला हां ठीक है देखिए सबसे बड़ी बात क्या होती है कि हम लोग आंसर से डाइवर्ट होते हैं पूछता क को डिफाइन नहीं करना है भाई फ्लड को डिफाइन करके क्या मिलना हमें हमें पता है जो कोश्चन फ्रेमर है जो कोश्चन फ्रेम कर चुके है न उनको पता है कि बंदे अब यहां पर पहुचे हैं तो उनको यह तो इतना ऐडिया तो है ही कि उनको पता है कि फ्लड क्या ह situation पे discuss करना था ना कि हमें flood को define करना था earth को define करना था अब समझ रो इस बात को emotions को समझो, tone को समझो और tone को नहीं समझोगे तो first para पढ़ेंगे और आपको marks कम मिलेगा even though आपने content बहुत अच्छा लिखा है सब कुछ add किया है लेकिन ये नहीं होना चाहिए ठीक है आप चलिए इन्होंने Indus Valley को explain कर दिया intro में इन्होंने question को put किया अब कैसे किया आप खुद देख लो question directly copy भी नहीं है और question में उन्होंने intro को put कर दिया है बहुत बढ़ी है अब वो आई है point wise पे कैसे economic life effect हुआ, कैसे economic life सोग हुआ economic life में उन्होंने बताया agriculture from plug marks in काली बंगन काली बंगन वाले reason में जो plug marks मिला है agriculture के field में उन्होंने ये बता दिया फिर सी तरीके से जो मुहरे मिली है seal वो reflect करती है barter system को, मतलब मैं कुछ commodity लेके आऊंगा, आप कुछ commodity लेके आना एक दूसरे से exchange कर लेंगे ये उन्होंने explain किया ये कहां मिला है, मोहन जोजारो अब देखे, इन्होंने ये तो जरूर बता दिया कि मुझे ये पता है कि economical life किस तरीके से agriculture बहुत ज़्यादा advanced था, फिर barter system कैसे चलता था काम, लेकिन कहां कहां मिला, ये भी वो यहां पर mention किया है और उसको underline भी किया है, इसका क्या मतलब हुआ इसका मतलब ये हो रहा है, वो ये बताना चाह रही है कि देखो, मुझे question को frame तो मैं करी रही हूँ साथ साथ मुझे static facts भी आद है facts याद होने का मतलब क्या हुआ facts याद मतलब ये हुआ कि मेरी जो grip है ना question पर वो काफ़ी अच्छी है तेक है, इसी तरीके से करें मुझे बात करें तो granaries के बारे मुझे बताया to support other artifacts in harappa अब देखे, economic activities in harappa sorry, तो granaries के बारे मुझे बताया जो की support करेगा अलग economic activities को ठीक है, कहीं भी storage बन रहा है, गोदाओं बन रहा है granaries बन रहा है, तो वो support ही करेगा economic activities में तो ये हुआ economic activities में उन्होंने ये बता दिया कि देखो ये जो archaeological sources मिले हैं वो कैसे किस तरीके से reflect कर रहे हैं कि जो harappa के लोग थे, वो कैसे reach थे social economic and religious में तो देखो एकदम आपने, उन्होंने economic उठा लिया अब economic का point ओवर हो चुका है अब देखिए वो चलेंगी next है उनका social life, तो आप वो social को cut करेंगी social हो चुका है उनका, तो social life पे देख लो stadium found in lothul, dockyard dockyard भी मिला था, यहाँ पर बहुत popular है stadium stadium found in lothul, upper and lower citadel reflects inequalities example हरपा, अपर एक होता था ना, अपर citadel होता था, फिर एक lower citadel होता था जहाँ पर ये कुछ upper society के लोग उपर रहते थे, कुछ मतलब lower society जैसे worker class हो गया, worker clan हो गया, वो नीचे रहते थे ठेक है, bangles factory मिला है, यहाँ पर मतलब क्या हुआ कि women loved dressing up, यह भी एक social activities हुआ, drainage मिला है जो कि urban planning system को सो करता है, urban planning system का बाप जब social society में रह रहे होगे, तब ही तो drainage की सोचोगे, clear है तो अब उनका, उनका जो point हुआ, वो shift हुआ religious life में religious life में, absence of temples, temples की availability नहीं थी, ठेक है mother goddess की एक state right मिली थी, आपको पता होगा जो की nature से influence थी, फिर उसके बाद, पसुपती, पसुपती अब देखे एक चीज और आप कहिएगा, कि आप यहाँ पर यह चीज उठा सकते हैं कि देखी सर, थोड़ा सा answer read करने में, या फिर इनकी handwriting में issues लग रहा है, लेकिन आप believe करो, जब भी कोई state PCS UPSC के जो evaluators होते हैं, वो उस level पर जा चुके हैं, कि उनको इन चीज से मतलब नहीं होता, अगर आपकी content अच्छी है, देखो जो कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, इनमें, जो इन्होंने question frame किया है, जो इन्होंने चीज़े को पताया है, आप इस से जदा क्या expect कर सकत अब इस answer वोपर कि आप बताओ, किसको समझ में नहीं आया कि जो question पूछ रहा है, वही तो यह कहना चाह रही है, ठीक है, चलिए, आप देखिए उन्होंने बताया, cities जो था, वो grid format का था, inspiring modern day architecture, like, चंडिगड में, चंडिगड में उसी तरीके का है, तो देखिए आप यहा पॉइंट है, socio हो गया, economic हो गया, religious हो गई, यह यह differences थी, यह absence था, तो इसलिए, thus this lines and the learnings from their evidences have had a lasting impact, ओवा, question ओवर हो गया, इतना ही लिखना था, लेकिन आपको यह answer देखिए यह तो नहीं फिलोड़ा ना, कि बहुत ज़्यादा पता नहीं क्या लिखती है, ऐसा नहीं है इवन class 10th का बच्चा भी, class 10th के बच्चा भी इस answer को परके सीख सकता है, तो class 10th के लिए भी यह असान हो गया, और even PC वालों के लिए भी को भी यह पतल जाए, कि उन्होंने जो भी question पूछा गया, वो इन्होंने डाल दिया है, अब आप बताओ, उसमें कुछ भी ऐसा है, जो यूनीक है, यूनीकनेस नहीं है, बट इनको built-in structure आता है, इनको पता है कि जो question पूछ रहा है, हमें question पर कैसे रहना है, सबसे बड़ी बात है, जो question पूछा गया, archaeological evidences, socio-economic and religious, पूरे question में इन्होंने कहीं भी इस ची जो को छोड़ा ही नहीं है, तो जब evaluator बार-बार बार-बार मुझे question तक ले जा रही है, मतलब क्या है, इनका जो grip है, ये question के line में है, ठेक है, important points को underline किया गया है, देखिए, ठेक है, और एक बात हमेशा याद रखिएगा, writing कभी matter नहीं करता, अगर आपकी writing खराब भी है, आप attempt ले सकते हो UPSC, 1-2% matter करेगा, क्योंकि presentation is something different, वो होना चाहिए, no doubt in that, थोड़ी practice करनी चाहिए, लेकिन हाँ, सब कुछ presentation है, मैंने last वीडियो में देखा, आपकी comments, तो ऐसा कुछ मी नहीं है, thank you, और अगर ऐसे ये copy-up को चाहिए, तो आप मेरे telegram channel ISP Simplified पर जुड जाओ, और अगर आपको लगता है, कि ऐसे discussions पर तेगा, thank you